नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल चैनल इन खबर। मैं अभिषेक पांडे। आज हम बात करें पुलवामा हमले में लिए गए बदले के बारे में। जी हाँ, पुलवामा हमले में भारत के 40 सीआरपीएफ जवान शहीद हो गए थे और उसका बदला लेते हुए 26 तारीख को इंडिया ने एयर स्ट्राइक की और जैश ए मोहम्मद के करीब 300 आतंकवादियों को मारकर ढेर कर दिया। पर पाकिस्तान इस बात को मानने से बिल्कुल ही इनकार कर रहा है और वह कह रहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और उसके यहाँ किसी का भी जान माल का नुकसान नहीं हुआ, केवल कुछ पेड़ों का नुकसान हुआ है। और साथ ही साथ आपको बता दें, 27 तारीख को पेट्रोलिंग कर रहे हमारे एक भारतीय पायलट का प्लेन क्रैश हो गया था जो कि पाकिस्तान के एरिया में जाके गिर गया और वहाँ पे उसको पाकिस्तानी आर्मी ने पकड़ लिया। पाकिस्तानी आर्मी के पकड़ने के बाद भारत के अंदर नया हुजूम और जोश पैदा हो गया कि अब हमारे विंग कमांडर अभिनंदन को भारत वापस लाओ। इसी की जद्दोजहद के साथ पाकिस्तान ने विंग कमांडर अभिनंदन को कल रात करीब नौ बजकर बीस मिनट पर रिहा कर दिया और अभिनंदन रात नौ साढ़े नौ बजे के आसपास भारत में आ गए और वो देर रात तक दिल्ली वापस लाए गए। साथ ही साथ आपको बता दें कि अभिनंदन का एक स्टेटमेंट जारी किया गया जिसको पाकिस्तान ने जारी किया। पाकिस्तान मी-, मीडिया में आते ही ये कन्फेशन ट्रेंड पे चला गया। आपको बता दें कि इस कन्फेशन में बताया जा रहा है कि अभिनंद-, अभिनंदन से पाकिस्तान सरकार ने अपने खिलाफ कन्फेशन करवाया है कि उसको किस प्रकार पाकिस्तान सरकार ने बहुत ही बेहतर तरीके से और अच्छे ट्रीटमेंट में रखा। पर असल बात ये रही कि इस वीडियो में करीब 15 कट थे और इस 15 कट को लेकर पाकिस्तान सरकार को ट्रोल करने, ट्रोल फिर से ट्रोल किए जाने लगा और पाकिस्तान सरकार को सभी लोग ट्रोल कर रहे थे और कह रहे थे आखिर ऐसा क्या था कि एक स्टेटमेंट में आपको 15 कट लगाने की ज़रूरत पड़ गई। इसी के साथ पाकिस्तान फिर से सवालों के घेरे में खड़ा हो गया और सभी लोग पाकिस्तान सरकार से सवाल कर रहे थे कि आप इसका जवाब दें कि ऐसा क्या है कि इस वीडियो में 15 कट हैं। इसी के साथ पाकिस्तान सरकार के ऑफिशियल अकाउंट से भी इस वीडियो को ट्वीट किया गया था। जैसे ही ये सब मामला मीडिया में उछला और सब लोग इसको ट्रेंड करने लगे और लोग उछा, मामले को उछालने लगे, तो इसी के साथ तुरंत ही पाकिस्तान सरकार ने अपने ट्विटर हैंडल से इस ट्वीट को डिलीट कर दिया और डिलीट करने के बाद उन्होंने इसकी सफाई में कुछ भी नहीं कहा। पर अभी भी लोगों के मन में ये आशंका है कि आखिर ऐसे क्या बात है कि एक कन्फेशन में 15 कट लगाए गए हैं। इस बात को लेकर सभी के मन में आक्रोश भी पैदा हो रहा है कि पाकिस्तान सरकार ने ऐसा क्या किया कि एक कि विंग कमांडर अभिनंदन के स्टेटमेंट में 15 कट लगाने की जरूरत पड़ गई। इसी साथ आपको बताते हैं कि ऐसा क्या हुआ कि भारतीय पायलट अभिनंदन पाकिस्तान में जा पहुंचे। भारतीय पायलट अभिनंदन अपने विमान मिग 21 से भारत में पेट्रोलिंग कर रहे थे, तभी उन्होंने देखा कि पाकिस्तान का एफ सिक्सटीन विमान भारतीय सी-, वायु सीमा का उल्लंघन कर रहा है और भारत की सीमा में घुस रहा है। तो उन्होंने उसको खदेड़ने के लिए अपने प्लेन से उनके पीछे लगे और उसको मार गिराया। तो इसी के साथ पाकिस्तान के एक मिसाइल ने उनके प्लेन के ऊपर हमला कर दिया और उनका प्लेन क्रैश हो गया और उन्होंने अपना पैराशूट इजेक्ट किया और पैराशूट इजेक्ट करने के बाद वो पाकिस्तान के एरिया में जा गिरे, जहां उनको पाकिस्तान के कुछ लोगों ने पकड़ लिया और उनको पहले तो चोट पहुंचाने की भी कोशिश की गई, पर उसी समय मौका वारदात पर पाकिस्तान आर्मी पहुंच गई और उन्होंने अभिनंदन को वहां से छुड़ाया और वो अपने पाकिस्तानी आर्मी बेस कैंप पर अभिनंदन को ले गई। इस बात को भी लेकर पाकिस्तान मिनिस्ट्री ने ट्वीट किया था और बाद में उन्होंने फिर इस ट्वीट को भी डिलीट कर दिया था। बार बार ऐसे मामले आ रहे हैं, पाकिस्तान सरकार पहले ट्वीट कर रही है, फिर खुद बताती है और फिर इस ट्वीट को डिलीट कर देती है। अब ऐसे में लोगों के मन में पाकिस्तान के दो चेहरे होने की बात कर रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान सरकार दो चेहरे दिखा रही है, एक और ये वो बात कर रही है कि जैसे हाथी के दांत दिखाने के कुछ और और खाने के कुछ और होते हैं। ऐसी कहावतों के साथ लोग पाकिस्तान सरकार को ट्रोल कर रहे हैं। ऐसी अपडेट के लिए बने रहिए हमारे चैनल इन खबर पर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल इन खबर को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।